बागलपूर में एथेनौल फेक्टरी का सिल्ले नियास करने नौगच्या के साहू परवता पहुचे बिहार सरकार के उद्ध्योग विभाग के मंतरी सयद साहनवाज हुसेन ने राहूल गांदी के आलू से सोना बनाने वाले ब्यान और चरंग जित सिंग चन्नी के ब्यार प उदर से सोना निकलेगा वहीं मंच पर बयान देते उन्होंने कहा कि पंजाब के मुकमंतरी ने कहा है कि बिहारियों को भगाएंगे लेकिन हम ऐसा बिहार बनाएंगे कि बिहार के लोगों को उद्ध्योग और रोजगार के लिए कहीं जाना नहीं पड़ेगा हमने जीत ठा कर देंगिनिकर करे मिंखा पूर्णिया में पर एंधंखा थारण्में और चार प्लांट कलिकते साथ हो यह हम उद्या लग ध९ह मैंलों तेरल सुरू है कि लोग कैज़ते हैं पंजाब में आग करें ने का यह तो दोगर रोजगार के लिए करी जाना को आपकर जाहिए आपको अश्रबात चाहिए पिहार के तरक्ति होनी है और अभी तो हमें यूवाँ दमी योजना में किया है दस साल तक किया है इधर से साहु जी मक्का डालेंगे उधर से यह दो डॉलर और रुपिया जैसा पैसा निकलेगा यह राहूल गांदी वाला नहीं है सोना निकलेगा डाले क्यों बोलता हूं कि पेटर डालर बचता है अगर आप कंट्री से आपको डालर में खरिद ना परता है अब डालर बचाने के लिए यह प्रवत्ता उसमें रोल अदा करेगा मैं साहु एंग्रो्व के डारेक्टर है प्रितम साहु जी को वह बड़ा-बर मेरे संपर्क में रहते हैं और आप जानते हैं कि यहां पर मेरा विचार है कि जादे से जादे रोजगार मिले हमारे बिहार के नौजवानों को तो हम तो रोजगार दे ही रहें मुखमंतरी उद्दमी योजना में हमने 20,000 लोगों को करीब 16,000 अभी दिया प्रधान मंतरी रोजगार सिर्जन में दे दिया है इथनौल के प्लांट में दे दिया है फूड पार्क में दे दिया है बड़ी बड़ी इंडस्ट्री में दे दिया है लोग कहते हैं कहां है रोजगार आओ देखाते हैं रोजगार इसे कहते हैं अब हर खबर पर होगी हमारी नज़र पल पल पदलती देश और दुनिया की हर खबर पाईए सीधा अपने मोबाईल पर ऐसे ही खबरों के लिए करें सेट 24 लाइब को सब्सक्राइब साथ ही साथ दिये गए बेल आइकन को भी दबाएं